मुझे एक शिकायत प्राप्त हुई थी पच्चीस तारीख को कि इसके पूर्व में कई बारी शिकायत की गई है कि पीडब्ल्यूडी की रोड पे स्वार जाने वाली जो सड़क है उस पे लो बीम, लो लेवल का एक गेट बना है जिससे ट्रैफिक अवरुद्ध होता है और वो पब्लिक के लिए इनकन्वीनियंस का कारण बना हुआ है। इसलिए मैंने उसमें उस शिकायत को पाने के बाद ए डी एम की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की जिसमें पीडब्ल्यूडी, आर डी ए, नगर पालिका के सारे लोग थे, सिटी मजिस्ट्रेट को शामिल करते हुए, और उनसे ये जांच करके रिपोर्ट देने को कहा। उस रिपोर्ट में ये निकल के आया कि वो गेट एक तो पीडब्ल्यूडी की रोड पे, पीडब्ल्यूडी की ज़मीन पे सीएनडीएस द्वारा बनवाया गया, उसमें विधायक निधि और सीएनडीएस की सेंटेज का पैसा आ, लगाया गया, लेकिन उसमें पीडब्ल्यूडी से किसी तरीके की अनुमति नहीं ली गई क्योंकि ज़मीन पीडब्ल्यूडी की थी और रोड पीडब्ल्यूडी की थी, तो उसमें अनुमति लिया जाना ज़रूरी था। न किसी तरीके की एन ओ सी ली गई, न आर डी ए से कोई एन ओ सी ली गई, न प्रशासन से किसी तरीके की अनुमति उसमें प्राप्त की गई। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ ये थी कि लो बीम होने की वजह से और लो लेवल होने की वजह से वहाँ से ट्रैफिक जैसे बस वगैरह जाना पब्लिक के लिए इनकन्वीनियंस का कारण था, क्योंकि जो डाइवर्जन बनाया गया था वो आबादी से होकर जाता था जाता है अभी, और जो सीधी रोड है उसमें आबादी नहीं है, तो कन्वीनियंट ये रोड पड़ती।
तो सर
इसलिए ये निर्णय लिया गया और उसमें आदेश दिया गया कि चूँकि अनियमित रूप से बना हुआ है और इनकन्वीनियंस का कारण है, इसलिए इसको गिरा दिया जाए। और इसमें जो भी जिस समय जिन अधिकारियों ने बनाया और नियम का पालन नहीं किया, मानकों का पालन नहीं किया, उनके लिए हम शासन को लिख रहे हैं कि शासन इसमें चाहे तो जो पैसा लगा है, चूँकि सरकारी पैसा लगा है, इसमें इसमें रिकवरी की।
डी एम सर ये चीज़ जानना चाहेंगे, जिन अधिकारियों ने ये बनाया उन पर क्या एक्शन लिया जाएगा, क्योंकि सरकार का पैसा था और कितना
मैंने स्पष्ट कर दिया मैंने स्पष्ट कर दिया कि शासन को लिख दिया है, उनसे शासन रिकवरी करने की कार्रवाई करे। हम हमने अपनी संस्था के साथ ये चालीस लाख के आसपास।
कितने करोड़ से बना था सर ये? ठीक।